जो भी हो समस्या, जैसी भी हो परेशानी, हर चीज का होगा अंत। अगर आप हर चीज करके थक गए हो, सब करके देख लिया, फिर भी रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो जो जो चीज आज आपको बताने जा रही हूं, अपनी भक्ति में इतनी शक्ति जगा लो कि कहते ना परेशानियां दूर भाग जाए। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी जिंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, ब्लास्टिंग था बन जाए, जबरदस्त वाली। कैसे हो मेरे बादशाह लोगों? हम ना एक चीज मैं आपको बता देती हूँ, कई बार बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हम लोग ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जो रास्ता मिलना चाहिए वो मिल नहीं पा रहा। देखो, हर देवी देवता में वो उतने सक्षम होते हैं हमारी परेशानियों का अंत हो सके। लेकिन अब जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग स्कूल गए थे, है ना, तो उसमें एक क्लास टीचर थी पर शिक्षक अलग अलग थे, है कि नहीं? तो अब क्या हो जाता है, आपके जो इष्ट है, आप जिनको भी मानते हो, आप जो भी आराधनाएं करते हो, आप वो करो। लेकिन जैसे कहते हैं ना, मैथ्स के अलग टीचर, साइंस के अलग टीचर, हिंदी के अलग टीचर, वैसे ही हमारे समस्याओं के अलग टीचर। जो जो समस्या आज आपको बताने जा रही हूँ, जो जो चीज बोल रही हूँ, उसको करना शुरू कर दो, रास्ते निकलने शुरू हो जाएंगे, इसमें कोई शक की बात नहीं। अब सबसे पहली चीज ये है कि अगर तो कहीं ना कहीं बीमारियां पीछा नहीं छोड़ रही, अगर तो नहीं समझ आ रहा कि कहां से, कि जब देखो कोई ना कोई बीमार पड़ जाता है, जब देखो एक बीमारी जाती है दूसरी आती है, अगर लंबे समय तक बीमारियां पीछा नहीं छोड़ रही तो अब आपने क्या करना है? आपने, मैंने आपको पहले भी बोला था, एक पारद का शिवलिंग लेके आओ घर पे, स्फटिक का भी शिवलिंग ला सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं। अब आपने क्या करना है, जो भी बीमार है, जो भी जिनको भी परेशानियां है, बीमारियां पीछा नहीं छोड़ी, बहुत जबरदस्त सी चीज बताने जा रही हूं। अब आपने क्या करना है, अपने सिरहाने पे शहद रखकर आपने सो जाना है, ठीक है। अगर तो आपकी बीमारियां पीछा नहीं छोड़ रही, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बॉडी साथ नहीं देती, ये सारी चीजें भी होती है। कहते हैं ना, इंसान करना बहुत कुछ चाहता है लेकिन बॉडी साथ नहीं दे रही, अपने सिरहाने शहद रख के सो जाओ। अब आपने क्या करना है, उसके अंदर जल दूध मिलाकर शिवलिंग पर ओम रुद्राय नमः, ओम रुद्राय नमः अभिषेक करना शुरू कर दो। जबरदस्त, मैं बोलूं क्या ही बोलूं, करके देखो, करके देखो। मैं कहती जो भी जो भी कहते ना सिख धर्म फॉलो कर रहे हैं, अपने सिराने पानी आपने रखकर सो जाना है, ठीक है। उसको सुबह उठते ही, जैसे आप अपना तांबे का लोटा ले सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं, चांदी का भी ग्लास ले सकते हो, नॉर्मल ग्लास भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उसको रख के सो जाना है। सुबह आपने इसको गमले में डाल देना है। सुखमनी साहब का पाठ करना शुरू कर दो, जितना हो सके, जो इस्लाम धर्म फॉलो कर रहे हैं। दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दो, पानी का ग्लास लेकर उसके ऊपर सौ मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दो।
छू मंतर, बीमारियाँ छू मंतर। एक बार मेरी बात मान के करना तो शुरू करो, फिर देखो कैसे जीवन, कहते ना, सुखमय व्यतीत होता है। अब दूसरी चीज़ ये है कि कई बार झगड़े कलेश बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, समझ नहीं आ रहा कि भाई क्या आ, साथ में बैठते फिर झगड़ा फिर झगड़ा फिर झगड़ा। अगर ये चीज़ हो रही है फिर बोलूँगी शिव जी का अभिषेक करना, शिवलिंग पे अभिषेक करना शुरू कर दो। ओम नमः शिवाय शिवाय नमः ओम जल डाला, ओम नमः शिवाय शिवाय नमः ओम जल डाला, ऐसे करके ये चीज करना शुरू कर दो। जितने भी औरतें हैं, जितने भी है ना, घर पे अगर मियाँ बीवी के झगड़े हो रहे हैं, सुलझने का नाम नहीं ले रहे, तो क्या करोगे? ओम दुम दुर्गाई नमा, ओम दुम दुर्गाई नमा, इस चीज का जप करना शुरू कर दो। इस चीज का जितना जप करोगे, जितना अगर आपकी, मैं कहती अगर कोई ना कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, अगर पैसों में भी, पैसों में भी तंगी है, ओम दुम दुर्गाई नमा, ओम दुम दुर्गाई नमा, इस चीज का। और मैं एक चीज बताती हूँ, जिनके भी घर पे बीमारियाँ पीछा नहीं छोड़ी, अगर पैसों की तंगी है, जो हिंदू धर्म फॉलो कर रहे हैं, मैं कहती देखो अग्नि तत्व हमारे घर पे होना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। ये चीज समझने की कोशिश करो। हफ्ते में, मैं रोज नहीं बोल रही, रोज नहीं कर सकता कोई बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जो रोज करते हैं उनका तो बेड़ा पार है ही है, आप देख ही रहे हो, कमेंट्स देख रहे हो, कोई इसमें बात नहीं। लेकिन कम से कम हफ्ते में एक बार हवन करना शुरू कर दो, गायत्री मंत्र का कर दो, या ओम एंग ह्रीं क्लीं नमः चंडिकाय स्वाहा, ओम एंग ह्रीं क्लीं नमः चंडिकाय स्वाहा, ये चीज करना शुरू करो। अगर झगड़े कलेश जो सिख धर्म फॉलो कर रहे हैं अगर बढ़े जा रहे हैं, गुरु गुर गुरु गुर वाहे गुरु, गुरु गुर गुरु गुर वाहे गुरु करना शुरू करो। आप देखोगे, आप देखोगे कैसे रास्ते निकलने शुरू हो जाएँगे, कैसे रास्ते अपने आप, कहती है ना, जितनी परेशानियाँ चीरते हुए बाहर निकलना शुरू हो जाएगी। जिनके घर पे झगड़े कलेश बढ़े जा रहे हैं, जो इस्लाम धर्म फॉलो कर रहे हैं, यासीन शरीफ पढ़ना शुरू कर दो, यासीन शरीफ पढ़ना शुरू कर दो। देखो तो सही, देखो तो सही, जो नहीं कर सकते, कितनी चीजें कई बार मैं बता देती हूँ, रास्ता नहीं नजर आता पाशा लोगों को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब एक और चीज बता देती हूँ, कई बार क्या होता है, हमारे इतना अंदर, अपने अंदर बल नहीं होता कि जो समस्याएँ आ रही हैं उससे हम लड़ पाए। कई बार कुछ ऐसी चीजें संकट आ जाते हैं कि जिसका कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, पैसों की तंगी है, आपका मनोबल, आपके शत्रु बढ़े जा रहे हैं। देखो कल है शनिवार, मैंने आपको एक बार चीज पहले बताई थी, आप लोग क्यों नहीं करते पहले तो मुझे ये बताओ, क्योंकि देखो आप भटक रहे भटक रहे भटक रहे, कुछ रास्ता नजर आ नहीं रहा। इस चीज में जितनी पावर है, और क्या ही बोलूं, आपके करने से हम कितने लाखों रुपए ये वो फलान ढिमकान, काय को काय को, अब आपने क्या करना है, कल है शनिवार। अब आपने शनिवार जिन, जितने भी लोग हैं, जिनके जितने भी बड़े से बड़े संकट है, सुन लो। अब आपने क्या करना है, आपने एक पका हुआ भोजन जो होता है, ठीक है, वो काली मंदिर में लेके जाना है। जो भी, नहीं तो पका हुआ भोजन हो अच्छा सा पकवान होना चाहिए। ओम क्लीं कालिकाय नमः, ओम क्लीं कालिकाय नमः। इस चीज का आपने वहाँ पर बैठकर जप करना है पाँच माला। ओम क्लीं कालिकाय नमः, इस चीज का आप जप करोगे, आपकी धन की समस्या है, आपके घर पे झगड़े कलेश है, शत्रु है, लिटिगेशन है, कोर्ट कचहरी के मसले हैं, हेल्थ प्रॉब्लम है, जो भी जो भी जो भी जो चीज आपको बताने जा रही हूं, आप ये चीज करो। ओम क्लीं कालिकाय नमः पाँच माला करके वो जो भोजन है वो किसी जरूरतमंद को फिर खिला दो, बहुत सेवा भाव से। और ये चीज सुबह तो बाबा आपने कर ली, क्योंकि सुबह सुबह तो इतना सुबह कैसे है ना, क्योंकि चार बजे सूर्य उदय के पहले पहले जाना, अगर वो नहीं कर सकते, ये तो चीज आपने सुबह जाकर कर दी। अब रात को बैठोगे मध्य रात्रि ग्यारह बजे बैठ जाओ, साढ़े ग्यारह बजे बैठ जाओ, इस चीज का आप जप करो। आपकी जितनी भी समस्याएँ हैं, क्योंकि देखो मैंने आपको हमेशा बोला, लोग बोलते हैं अरे रात को कर रहा है ये, रात को कर रहा है, और ये तो भाई तांत्रिक है, तांत्रिक है। भाई तांत्रिक पता भी है क्या होता है, पहली चीज तो हर चीज उसको गलत वे में क्यों लोग लेके जाते हैं मुझे समझ नहीं आती। जो मैंने आपको पहले भी बोलता है, बोला है, जो ध्यान साधना निशित काल में करी जाती है, जितनी पावर निशित काल में है वो किसी चीज में नहीं है। या तो सूर्योदय के समय उठो, करो बैठ के चार साढ़े चार बजे करो, मेरे साथ उठ जाओ, है कि नहीं? लाइव आती हूँ, एक ज्वाइन करती हूँ, एक कुछ बनाती हूँ कि मेरे साथ उठकर हम लोग इकट्ठे करते हैं, सारा कुछ अपने साथ एक रूटीन सेट करवाती हूँ, उस हिसाब से चलो। और ये बोलने वाली बात नहीं है, हाँ मैं चार बजे उठती है वो फलान ढिमकान, लिटरली कह रही हूँ, इस चीज में जो पावर है बहुत पावरफुल है। एक और चीज बता देती हूँ, अगर तो कई बार क्या होता है कि संकट, जैसे अगर किसी के पत्री में गुरु बड़ा कमजोर है, गुरु अगर बहुत ज्यादा कमजोर है, सुख शांति नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है, लोग ज्ञानी लोग, इन्फ्लुएंशियल लोग अगर नहीं मिल पा रहे, बृहस्पतिवार के दिन आपने क्या करना है, आपने एक वक्त का खाना छोड़ देना है और वही खाना जो आप खाओगे वो किसी जरूरतमंद को दे देना। अगर जो लोग तीन टाइम का कर सकते हैं अपना, कहते हैं ना कोई बात नहीं, अन्न छोड़ना है अपने आप, उस हिसाब से देख लो, आप ये चीज करके देखो, आप देखो कैसे आपके काम बनने शुरू हो जाते हैं। अपने लंबाई का, कल शनिवार एक और चीज बताती हूँ, अपने लंबाई का मेजर कर लेना काला धागा इंटू सेवन।
सात गुना बड़ा जो काला धागा होता है, उसको आपने शाम के बाद जला देना है। एक और चीज़ बता देती हूँ, अगर तो आपको लगता है कि शनि बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, अगर कहीं संकट खत्म होने का नाम नहीं ले रहे, है ना तो एक बूंद, एक कोई भी बर्तन में एक एक बूंद रोज सरसों का तेल डाल दिया करो। सरसों का तेल डालने के बाद में, है ना, पूरा हफ़्ता आपने डालना है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हमने संडे से शुरू किया, फॉर एग्ज़ाम्पल एग्ज़ाम्पल दे रही हूँ, संडे को एक बूंद, मंडे को एक बूंद, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday को भी एक बूंद, सैटरडे को जाकर इस तेल का दीपक, इसमें और दीपक, इसमें और तेल मिलाकर सरसों के तेल का दीपक पीपल के पेड़ के नीचे जगाना शुरू कर दो। शनिवार, कल शनिवार है, एक और चीज बता देती हूँ, मिट्टी की हांडी में कोयला भर के इसको गाड़ना शुरू कर दो। हर शनिवार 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 करना शुरू कर दो। जिनके भी घर सर पे कर्जे बढ़ते चले जा रहे हैं, जितना विष्णु जी की विष्णु जी की आराधना करना शुरू कर दोगे, बेड़ा पार होना शुरू हो जाएगा। राम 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 जितना लिख सकते हो दिन में, जब बैठे हो राम राम राम, ये मत पूछना आज करा कल पता नहीं क्या ही हो जाएगा, एकदम छप्पड़ एकदम बरसात हो जाएगी पैसों की, हम कर्जा उतार देंगे। आपके जो जरिए हैं लिख के ले लो, मेरे से लिख के ले लो, कटने शुरू हो जाएँगे। मैंने एक और चीज आपको बताई थी, जो भी कला के क्षेत्र में है, जो बोल नहीं पाते, जिनका बुद्ध कमजोर है, है ना, क्योंकि आज मैं ध्यान साधना, क्योंकि मैं हमेशा एक चीज बोली, जितनी ध्यान साधना में पावर है और किसी चीज में नहीं, भटक लो भटक लो कुछ भी कर लो। आप कह रही हूँ दस मिनट आपको मैंने उस दिन चक्रास के बारे में बताया था, आपको मैंने सब बताया था, रूट चक्रा पे क्या चीज है ना, रूट चक्रा पे आपने क्या बोलना है, आपके स्वाधिष्ठान चक्रा पे क्या बोलना है, है ना, लंग बंग रंग, हार्ट चक्रा हम गम, और इधर आपको क्या बोलता ओम ओम, ये चीज करना शुरू करो। कर्जे सर पे बढ़े जा रहे हैं, राम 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 राम। अगर शत्रु बढ़े जा रहे, जैसे बोला ओम क्लीं कालिकाई नमा, ओम क्लीं कालिकाई नमा, रात को बैठ जाए करो। देखो जो कला के क्षेत्र में नहीं बन पा रही, ओम सरस्वत्याई नमा, ओम सरस्वत्याई नमा। जो सिख धर्म फॉलो कर रहे हैं, प्रभ के सिमरन रित सिद्ध नौनित, प्रभ के सिमरन रित सिद्ध नौनित, जिनका जुपिटर भी वीक है, जो सिख धर्म फॉलो कर रहे हैं, गुरु गुर गुरु गुर वाहे गुरु, देखो करके तो देखो, करके तो देखो। अब आपको एक चीज बता देती हूँ, जितनी भी संकट समस्या आ रही है, अगर बहुत ज्यादा संकट समस्या आई जा रही है, पाँच जो होते हैं फल हनुमान जी के आगे चढ़ाना शुरू कर दो रोज। हनुमान जी के मंदिर में जाकर चढ़ाना शुरू कर दो। एक आप चमेली का तेल का दीपक जलाओ, वहाँ पर ये हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू करो। देखो ये जो चीज़ आपको बता रही हूँ, है ना, क्विक जो चीज़ आप बोलते हो, हाँ ये उपाय बताओ, वो आत्मा आत्मा का है, आत्मा का है। शरीर में जब जान नहीं होती, आत्मा नहीं होती, उसको फिर दफना दिया जाता है, जला दिया जाता है कि नहीं? तो अगर आपके करनी में अगर आत्मा ही नहीं है तो फिर करने का फ़ायदा क्या? मैं फिर बोलूँगी बार बार बोलूँगी। इन चीज़ों में बहुत पावर है, इसको करना शुरू कर दो। बाकी जो उपाय बताती हूँ वो कर, करो, बिल्कुल करो, लेकिन इस चीज़ को इग्नोर मत करो। सिर्फ़ कहने का मतलब यह है, क्योंकि कितने लोगों से बात होती है, जो मेन चीज़ है वो हम करते नहीं, बाकी भटकते रहते हैं, तो कहीं ना कहीं काम बन नहीं पाते हैं ना। पाशा लोगों, आज के लिए इतना ही। मैग्नीफाइड हीलिंग की क्लास अभी भी चल रही है, इट इज़ ब्यूटीफुल. अपने चक्रास को हील करो, पास्ट लाइफ को हील करो, अपने ऑरा को इतना चमकदार बना दो, इतना चुंबकीय बना दो कि ऑटोमेटिकली पॉजिटिव चीजें हमको अट्रैक्ट होना शुरू हो जाए। वास्तु की क्लासेस रजिस्ट्रेशन ऑन है, टैरो रीडिंग की क्लासेस रजिस्ट्रेशन ऑन है, एस्ट्रोलॉजी के कोई पूछ रहा था, मैं पर टाइम नहीं हो पाता, नहीं तो एस्ट्रोलॉजी जब होगा तो मैं बताऊँगी, बट अभी वास्तु वास्तु की क्लासेस, टैरो रीडिंग की क्लासेस और magnified healing, it is beautiful, है कि नहीं? जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करो, मेरा दिल मत तोड़ो, वीडियो को लाइक करो, लाइक लाइक लाइक। आप मुझे लाइक करोगे, यूनिवर्स आपको लाइक करेगा, हर बंदा आपको लाइक करेगा। और शेयर करो, शेयर इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।